गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Bullu IAS में। फ्रेंड्स, ये जो रिपोर्ट है हमारा chapter number six tree cover report को लेकर के हम आए हैं, जो इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 है। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए बता दूं कि ये जो वीडियो है ये छठी वीडियो है इस chapter India state forest report का। इसके पहले भी ऑलरेडी पांच वीडियोस हमने अपलोड कर रखा है, जिसे आप प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हो। साथ में मैं आई बटन इसका लिंक दे दूंगा। अब देखिए, बात करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स का। उसके पहले मैं 2019 का एक क्वेश्चन आपको दिखाना चाहता हूँ जो यूपीएससी के पेपर्स का है। यूपीएससी 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और ओडिशा। आपको बताना था कि असेंडिंग ऑर्डर में, आरोही क्रम में जो वन आच्छादन का जो प्रतिशतता है ना, उसके आधार पे आपको बताने थे इसके आंसर। जैसे आप यहाँ पर दिख रहा होगा कि with the reference to the state mention above in terms of percentage of forest cover in the total area of the state, which one of the following is the correct ascending order. ये आपका 2019 का क्वेश्चन है। इसका आंसर क्या करना है आपको 2019 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, ध्यान रखिएगा मेरी बात, 2019 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आपको इसको कमेंट सेक्शन में बता सकते हो या टेलीग्राम चैनल पे आप दे सकते हैं। और 2017 के में जो रिपोर्ट था उसके अकॉर्डिंग ये 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन अभी जो मैं क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ इसमें ये पूछा जा रहा है कि 2019 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आप बताइए। ठीक है फ्रेंड्स, और एक क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे दे दूँ, वीडियो शुरू करने से पहले आप इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट जो 2019 का है उसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, ये स्टेटमेंट का आंसर बताना है आपको। तो आपने क्वेश्चन देख लिया होगा। अब चलिए मैं आगे बात करते हैं आज की जो टॉपिक है हमारी। देखो आज की जो हमारी टॉपिक है उस टॉपिक में हम किस टॉपिक, जो चैप्टर नंबर सिक्स है उस चैप्टर नंबर सिक्स में देखिए क्या आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पहला तो आपको ये याद रखना है कि जो नेशनल, जो आपका नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है फ्रेंड्स, उसके क्या एम है, थोड़ा सा ध्यान में रखना। आप देखोगे कि यहाँ पे एम दिया गया है नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1988। तो 1988 का एम कहता है कि bring the 33% of the geographical area of the country under the forest and tree cover. मतलब फॉरेस्ट एंड ट्री कवर के अंदर में हमें जो है अपने देश का अपने कितना लाना है, ज्योग्राफिकल एरिया का 33%। ठीक है, एक स्टेटमेंट यहाँ एक को मिल गया पॉइंट आपको। दूसरा कि जो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है वो एसेस करती है forest and tree cover of the country biennial cycle, मतलब हर दो साल पे एक बार ये असेसमेंट करती हैं। ये पहला पॉइंट आपको इस पूरे रिपोर्ट को पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप मेंस जब देंगे तो उस समय आप देख लीजिएगा थोड़ा सा रिपोर्ट को, और मैं डिटेल भी बता दूंगा कि कैसे मेंस के आप पॉइंट निकालोगे, लेकिन अभी प्रीलिम्स आपके सामने है। अब इसमें सेकंड पॉइंट आपको ये देखना है कि ट्री कवर, यहाँ पे बात किया है ट्री कवर को लेकर के एंड फॉरेस्ट आउटसाइड ठीक है, tree outside forest T O F, ये दो टर्म ही यहाँ पे यूज किया गया है। याद रखना कि जो ट्री कवर की बात करता है, ट्री कवर में कह रहा है कि all patches of the size less than 1 hectare, एक लेस देन कितना 1 hectare occurring outside the recorded forest area. Recorded forest area के बाहर जो एक, एक हेक्टर से लेस देन जो साइज होगी उसमें आता है ट्री कवर। अब ये कह रहा है कि उस ट्री कवर में वो सारे इंफॉर्मेशन इंक्लूड होंगे जो स्कैटर्ड ट्रीज के भी होंगे, ठीक है, जहाँ तहाँ जो ट्रीज होते हैं, पेड़ होते हैं, उसको भी ये काउंट करेंगे। एक चीज़ यहाँ पे जो ध्यान रखना था, सेकेंड पॉइंट टी ओ एफ जो ट्री आउटसाइड फॉरेस्ट था उसमें कहा गया कि all trees growing outside recorded forest area. अब यहाँ ध्यान रखना, ये रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया के जो आउटसाइड एरिया में जो ट्री ग्रोइंग करेंगे respective of the patches size which could also be larger than 1 hectare, यदि 1 हेक्टर से ज़्यादा है तो फिर ट्री आउटसाइड फॉरेस्ट, और लेस देन 1 हेक्टर है तो ट्री कवर, ठीक है। तो ये दो पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। यहाँ फिगर से आपको भी दिख रहा होगा कि linear plantation along the canal, कोई कैनाल है तो उसके अलोंग साइड में लेफ्ट और राइट साइड में ट्रीज लगे हुए हैं, वहीं पे आपको ब्लॉक प्लांटेशन है, जो नॉर्मल जो लैंड है वहाँ पे भी इस तरह से लोग प्लांटेशन करते हैं। अब इस फिगर को देखो, ये है रिलेशनशिप बता रहा है ट्री कवर का और, और ट्री आउटसाइड फॉरेस्ट का। ये जो येलो ग्रीन साइड में आपको दिख रहा है, ये येलो वाला एरिया, ये वाला, इसको बोलते हैं रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया। और ये हल्का सा लाइट ग्रीन में दिख रहा है, ये एरिया आपका है फॉरेस्ट कवर का, ठीक। अब देखो ये जो एरिया है, ये वाला एरिया की बात करो डार्क ग्रीन की, ये एरिया में ये है टोटल फॉरेस्ट एरिया, ठीक है फ्रेंड्स। अब आपको दिख रहा होगा कि प्रोटेक्टेड एरिया में क्या क्या है, नेशनल पार्क भी आ सकता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आ सकता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान में आ रहा होगा। अब देखिए अगला जो पॉइंट हमें इसमें से ड्राइव किया आपके लिए, वो पॉइंट ये है कि जैसे सपोज करो कि कोई ट्री का किसी स्टेट के रिगार्डिंग जो क्वेश्चन हमने देखा था 2019 वाला, उस क्वेश्चन को देखने से पहले एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखिएगा। यहाँ पे बोला गया है कि जो अर्बन एरिया है ना, urban area is, is the sampling frame is the taken from the national survey sample survey organisation. जो नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन है उससे सैम्पलिंग लिया गया था अर्बन एरियाज के लिए। जैसे आप देख रहे होंगे कि ये ट्री जो है ना अलोंग द रोड है, जैसे आप दिल्ली वगैरह शहर में भी देखोगे तो ट्री के लेफ्ट और राइट साइड में, आप नेशनल हाईवे वगैरह पे भी आपको ट्री दिख जाता है लेफ्ट और राइट साइड में। उस तरह से आप देखते हैं इसमें कहा गया कि ऑल यूएफ्स, यूएफ्स का मतलब अर्बन फ्रेम सर्वे ब्लॉक, ठीक है। तो यूएफ ब्लॉक जो होगा put together to cover whole area within the geographical boundary of a town including the vacant land, मतलब शहर के साथ साथ जो वैकेंट लैंड होगा उसको भी इसमें ऐड किया जाएगा अर्बन फ्रेम सर्वे ब्लॉक्स में, ठीक है। तो ये पॉइंट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो मैं पॉइंट लेकर के आ रहा था वो मैं ये कह रहा था कि स्टेट वाइज जो एस्टिमेट किया गया है ट्री कवर को, यहाँ से इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 2019 में भी क्वेश्चन हो आ चुका है और 2019 में जो क्वेश्चन आया 2017 के रिपोर्ट के असेसमेंट के अकॉर्डिंग आया। तो ये जो टॉपिक है ये आपको 2020 के जो प्रीलिम्स हो रहे हैं उसके लिए, 2021 में होंगे उसके लिए और 2022 तक ये चैप्टर रिपोर्ट आपको इम्पोर्टेंट रहेगा। तो कहा जाता है कि जो हमारा टोटल ट्री कवर है द कंट्री है फ्रेंड्स, उसमें कहा गया कि 95,027 स्क्वायर किलोमीटर है। जो एरिया इंक्रीज किया गया वो एरिया इंक्रीज किया है 1212 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, as compare to the 2019 report. 2019 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो है ये एरिया कवर इंक्रीज किया है 1212 स्क्वायर किलोमीटर, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इंक्रीज किया है, ठीक है। अब देखिए इसमें कहा गया है कि state which having maximum tree cover, जो मैक्सिमम ट्री कवर किस स्टेट में है, तो महाराष्ट्र नंबर वन पे आ रहा है दस हज़ार आठ सौ छः स्क्वायर किलोमीटर। सेकेंड है मध्य प्रदेश आठ हज़ार तीन सौ उनचालीस स्क्वायर किलोमीटर। राजस्थान है आपका आठ हज़ार एक सौ बारह square kilometre. Jammu and Kashmir है सात हज़ार नौ सौ चौवालीस स्क्वायर किलोमीटर। लेकिन परसेंटेज ऑफ ज्योग्राफिकल एरिया के अकॉर्डिंग देखोगे तो union territory of the Chandigarh है highest percentage of tree cover 22.34%, जिसमें दिल्ली 8.73, केरला 7.56% एंड गोवा इज 7.34%। अब देखो यहाँ पे इन्होंने टेबल दिया है, उस टेबल के अकॉर्डिंग भी देख लीजिए, क्योंकि आप स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का भी एग्जाम दे रहे होंगे तो इसमें ध्यान रखना, जैसे बिहार की मैं बात कर लूँ, मध्य प्रदेश आप देख लो और यूपी देख लो, ये राजस्थान देख लीजिए और साथ में उत्तर प्रदेश यूपी देख लीजिए। अब देखिए उत्तर प्रदेश में कितना है, three point zero four sorry three point zero five percent, Rajasthan में आपको दिख रहा होगा टू पॉइंट थ्री सेवन और मध्य प्रदेश में दिख रहा है टू पॉइंट सेवन वन, दिल्ली में दिख रहा होगा एट पॉइंट सेवन थ्री और बिहार में दिख रहा होगा two point one three percentage of geographical area. तो इस तरह से थोड़ा सा एक बार रिपोर्ट देख लेना, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के जब पेपर देने जा रहे हो तो। अब देखिए एक चीज़ कहा गया है इस रिपोर्ट में कि ट्री आउटसाइड द फॉरेस्ट है तो उसके क्या बेनिफिट्स है, कि उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो कहा गया कि ये इकोलॉजिकल तो है ही इसका बेनिफिट, सोशो इकोनॉमिकल भी है और कल्चरल सिग्निफिकेंस भी है इसका। और साथ में एक इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे ड्राइव किया गया था कि ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कार्बन सिंक के लिए, ठीक है, कार्बन सिंक के लिए भी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि देखोगे कि पॉलिसिंग के लिए भी, प्लानिंग के लिए, प्रोग्रामिंग फार्मूलेशन के लिए भी, ये मैनेजमेंट एंड इन्वेस्टमेंट की बात करें। मान लो यहाँ पे ये रिपोर्टिंग जो हो रही है, ये रिपोर्ट से हमें कोई पॉलिसीज बनानी होती है गवर्नमेंट को, या गवर्नमेंट को कोई प्लानिंग करनी होती है, कोई सी प्रोग्राम, प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करना होता है, उसके लिए भी बेनिफिट्स प्रोवाइड करते हैं और आपको पता भी होगा कि जो ट्रीज हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्ले रोल करते हैं कार्बन सिंक में, ठीक है। कार्बन को सिंक करने में इनकी बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है, तो इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और साथ में जो मैं पहले भी पॉइंट बोल चुका हूँ कि टीओएफ का जब टर्म आएगा, हो सकता है एग्जाम में आपको देखने के लिए मिल जाए, तो याद रखना कि tree resources found outside the recorded forest area. TOF में देखे थे ना ग्रेटर देन 1 हेक्टर, और आपने देखा था टोटल फॉरेस्ट में लेस देन 1 हेक्टर, तो ये पॉइंट थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अब देखिए, मैं जो ये रिपोर्ट बताया था उसमें एक चीज़ और ध्यान में रखना, यहाँ पे कह रहा है कि इसमें above the statement state of the Maharashtra is the largest extent of total tree outside the forest, follow by the Odisha, Karnataka, ठीक है। Percentage of geographical area, the state of Kerala is the highest percentage of tree outside the forest and Goa is the second position और Nagaland is the third position. Friends देखो ये एक ही चैप्टर है और पूरे रिपोर्ट में मैं एक बात आपको कह दूं कि एक चैप्टर नंबर 6 जिसमें ट्री की बात किया होगा, आगे वाला चैप्टर एक चैप्टर है जिसमें मैंग्रोव्स की बात किया होगा। ये दोनों चैप्टर ना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से ना बहुत सारे फैक्चुअल टाइप के क्वेश्चंस वो कर बना सकते हैं, ठीक है। और एक ही जगह से आपको क्वेश्चन एक ना एक देखने के लिए हो सकता है आपको मिलेगा एग्जाम में, क्योंकि ये रिपोर्ट 2020 में ही आई है, 2019 का रिपोर्ट। तो चलिए ये चैप्टर था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, और अब जो क्वेश्चन मैंने आपको दिखाया था क्वेश्चन को फिर मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ। ये क्वेश्चन था कि India state of forest report जो है 2019 उसके संबंध में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, इस स्टेटमेंट का जवाब को देना था। स्टेटमेंट पहला कहता है कि report forest of survey India द्वारा प्रकाशित की जाती है। स्टेटमेंट 2 कहता है कि वन सर्वेक्षण भारत को जो द्विवार्षिक चक्र में वाल टू वाल वन क्षेत्र मानचित्रण सहित देश के वन और वृक्ष संसाधनों का आकलन करना अनिवार्य है। स्टेटमेंट 3 कहता है कि इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट जो है 2019 वो रिपोर्ट 14वीं रिपोर्ट है। तो ध्यान में रखना कि स्टेटमेंट 3 गलत है क्योंकि 14वीं रिपोर्ट नहीं है, ये 16वीं रिपोर्ट है। तो थर्ड नंबर स्टेटमेंट यदि गलत हो जाएगा तो फर्स्ट सेकेंड एंड डी गलत हो गया तो C is a right answer. चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। यहाँ पे सिंपल सी वही बात जो मैंने आपको बताई वही है। अब देखो इसे जो मैंने डेटा लिया था ग्रीन कवर का, जिसमें देखो यहाँ पे कह रहा है कि टोटल फॉरेस्ट कवर कितना 87.73 मिलियन हेक्टर, आज परसेंटेज ऑफ ज्योग्राफिकल एरिया देखते हो तो वो है 24.56%, ठीक है। Top 3 state showing the increase in the forest area, आपने देखा था 1212 जो था 2017 के असेसमेंट के अनुसार बढ़ा था, लेकिन कह रहा है कि कौन से 3 स्टेट हैं जहां पे फॉरेस्ट एरिया जो दिख रहा है कि इंक्रीज कर रहा है, तो उसमें पहले नंबर पे है आपका कर्नाटका, फिर आंध्र प्रदेश और तीसरे नंबर पे केरला। वहीं पे देखोगे कि एरिया बाय जो largest forest cover in the country में है देखेंगे आप तो मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड महाराष्ट्र। तो इस तरह से आप देखना, ये स्लाइड जो मैंने पीआईबी से नहीं लिया था वहाँ पे ये फैक्चुअल डेटा क्रिएट करके दिए थे।
जो अगली भी वीडियो में बताऊंगा उसमें मैंग्रोव्स पे ही बात करूंगा, लेकिन इसमें मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि टॉप थ्री स्टेट जो हैं जहां पे मैंग्रोव्स कवर एरिया इंक्रीज दिख रहा है, उसमें पहले नंबर पे गुजरात, फिर महाराष्ट्र और उड़ीसा है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो था ये मैंने आपके लिए लेके आया था, जो सिक्स्थ रिपोर्ट है हमारा इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट का, पांच ऑलरेडी है जो मैं आपको बता चुका हूँ कि आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। बाकी मैं आई बटन पे इसका लिंक दे दूंगा, उसे भी आप वहाँ से देख सकते हो। आगे जो कुछ चैप्टर बचे हुए, तीन चार चैप्टर और बचे हुए हैं, जिसमें से एक मैंग्रोव्स है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसकी वीडियोज़ मैं एक दो दिन में आपको अपलोड कर दूंगा। और यही कहूँगा, पसंद आया तो ज़रूर लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। और last thanks, thanks for watching.